नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुर धर्मार्थ पर दोस्तों यदि आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों शुक्रवार की रात चुपचाप फेंक दें यहाँ पर एक लॉंग जीवन के हर कष्ट मिल जाएगी आपको मुक्ती माता लक्ष्मी जी के आशिरवाद से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा दोस्तों हिंदू रीती रिवाजों में पूजा में धार्मिक कार्यक्रमों में लॉंग का बहुत ज्यादा महत्व होता है जोतिश शास्त्र में भी लॉंग के ऐसे उपाय बताए गए हैं जिनको यदी आप करते हैं तो ना सिर्फ आपकी किस्मत आपका साथ देना शुरू कर देती है बल्कि आपका कोई भी सपना हो वो पूरा होता ही होता है आपको आज हम उन लॉंग के उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन उपयोग को करके ना सिर्फ आप अपने भाग्य का साथ पा सकते हैं बलकि इन उपायों को करने के पश्चात आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्थ होगी दोस्तों आपने देखा होगा कि आप किसी जोतिश के पास जाते हैं, तांतरिक के पास जाते हैं, पंडित के पास जाते हैं और अपनी समस्या बताते हैं, तो वो आपको ऐसे उपाय बताते हैं, जो बहुत ज्यादा खर्चिले होते हैं, और बहुत ज्यादा कठिन होते हैं, जिसमें आपका बहुत समय भी व्यर्थ होता है। परंतु यदि आप हमारे इस वीडियो को अंत तक देखते हैं और लॉंग के उन उपायों को समझ लेते हैं, जो हम आपको बताने जा रही हैं, तो दोस्तों यकीन मानिए आपके जीवन की आधी से ज्यादा समस्या सिर्फ ए देवताओं की पूजा में यदि प्रयोग ना किया जाए, तो कई पूजा पाठ संपन्न नहीं मानी जाती, माना जाता है कि माता लक्ष्मी जी की जो पूजा होती है, उसमें लॉंग का उप्योग ना किया जाए, तो माता लक्ष्मी जी की पूजा संपन्न मानी ही नहीं ज हमारे हिंदू धर्म में लॉंग के प्रयोग का एक विशेश महत्व बताया गया है। को उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन उपायों को करके ना सिर्फ आप अपने जीवन के हर प्रकार की परेशानियों से मुक्ती पा सकते हैं, बलकि लॉंग का एक सरलसा उपाय करने पश्चात आपके जीवन में आप खुद देखेंगे कैसे आपको सुख, समर जिद्धी, धन, दौलत, ऐश्वर्य की प्राप्ती होगी दोस्तों हिंदू धर्म में लॉंग का प्रयोग आज से नहीं बलकि सदियों से चला हुआ आ रहा है, लॉंग को ना सिर्फ स्वास्थ्य की दृष्टी से बहुत अच्छा माना गया है, बलकि तंत्रशास्त्र की भी बहुत ही ज्यादा उप्योगी माना गया है, कहा जाता है कि लॉंग का उपाय यदि माता लक्ष्मी जी के सामने किया जाए तो माता लक्ष्मी जी का तुरंथ ही हमको आशिरवाद और वर्दान मिल जाता जाता, जैसा हमने आपको वीडियो की शुरुवात में ही बता चुके हैं कि माता लक्ष्मी जी की पूजा में यदि लॉंग का उप्योग ना किया जाए तो उनकी पूजा संपन्द नहीं मानी जाती है, आज इस वीडियो में हम आपको वो जानकारियां देने जा रही हैं जो लॉंग से आपको करनी है, लॉंग के उपाय करके आप अप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे चमतकारी और सकारात्मक बदलाव आएगा आपके। आप कैसी भी परिशानी में पड़े हो दोस्तों बस इस वीडियो को बिना भगाय लास्ट तक अंत तक देख लीजिए। इस वीडियो को देखने के पश्चात आपको खुद पता चलेगा कि लॉंग का प्रयोग करके कैसे आप अपने जीवन की मनोकामना जैसे मान। लीजिए आप जौब चाहते थे तो आपकी जौब लग जाएगी आपका बंद बड़ा व्यापार चल पड़ेगा। इसी संपत्ती को आप खरीदना चाहते थे। वो संपत्ती आपकी हो जाएगी, बीमारी से आपको मुक्ती मिल जाएगी और आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि लॉंग का प्रयोग करके आपको माता लक्ष्मी जी का वो वर्दान मिलेगा जिसके पश्चात आपक माता लक्ष्मी जी के आशिरवाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नती करें, बहुत ही आगे जाएं, कभी भी आपको किसी भी चीज की कमी ना हो, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रधा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजि जै माता लक्ष्मी जी की, देखिए इस वीडियो को बिना भगाय लास्ट तक अंत तक देखिएगा, अब जितने भी हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं, इन उपायों को किस महूत पर करना है, इस चीज को आप लोग समझ लीजिएगा, ताकि उपाय करें, आप तो उसका लाब आपको अवश्य ही मिले, और दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा हम जब भी उपाय करते हैं, लौं के हमें नियमों का पालन करना चाहिए, नियमों का पालन किये बिना कोई भी उपाय करेंगे, आप तो उसका लाब आपको नहीं मिलेगा, तो कौन सा उपाय किस क जीवन में धन आना बंध हो गया है, धन आ ही नहीं रहा है, और आप इस चीज को लेकर के बड़ा ही, परेशान है आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन भी आए, तो धन आए वो रुके भी और टिके भी और उसमें व्रिद, धी भी हो तो आपको क्या करना होगा, एक सरल सा उपाय आपको हम बताने जा रहे हैं, यह उपाय आपको लगातार पांच शुक्रवार करना है, पांच शुक्रवार के पश्चात आपको माता लक्ष्मी का वर्दान मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि यह आज का उपाय नहीं, बलकि प्राचीन काल के समय का महा उपाय है, शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन है, अब आपको शुक्रवार की शाम को माता लक्ष्मी जी के सामने बैठना है। शीशे की प्लास्टिक की जैसी आपकी इच्छा हो जिसमें आधा नमक भरा हो, अब आप लोगो माता लक्ष्मी जी का बीज मंतर बोलना है, वो इस प्रकार से है, हम फिर से रिपीट कर दे रही हैं। भी पैसे का लेंदेन करते हैं, रख देना है। आपको मुक्ती मिलेगी ही मिलेगी आपके जीवन में जो पैसा आना बंध हो गया था, पैसा आना भी शुरू हो जाएगा, जो आएगा उसमें बहुत तेजी से वृध्धी भी होगी, और आपके जीवन में पैसे की फिर आपको कमी नहीं होगी, क्योंकि यह उपाए एक ऐ ऐसा उपाए है, जिससे साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वर्दान मिलेगा, तो दोस्तों दूसरा उपाए जो हम आपको बताने जा रहे हैं, वह है घर की बरकत का महा उपाए यदि आपके घर में रोज लड़ाई जगडाग्रे टलेश हो रहा, हैट आप देख रहे कि आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, एक उपाए जो हम आपको बताने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक पीतल की कटोरी ले लीजिए, पीतल का पात्र ले लीजिए, यदि आपके पास ये दोनों नहीं है, तो कोई मिट्टी का दिया ले लीजिए, मिट्टी का कुछ भी ऐसा ले लीजिए, जिस पे आप लोग पांच लॉंग, तीन कपूर और दो इलाइची जला सके आपको यह उपाय करना है, शनिवार की शाम को शनिवार के सूर्यास्ट के पश्चात आपको पांच तीन कपूर और दो इलाइची जलाना है और इसका धुआ पूरे घर में दिखाना है अभी जो राख बच जाएगी इन तीनों चीज की इस राख को किसी डिब्बे में भर लीजिए और आप लोग एक हफ्ता मतलब लगातार साथ दिन सुबह नहाने धोने के पश्चात पूरे घर के जाडू लगाएए इस डिब्बे से थोड़ी सी राख निकालिए अपने घर के मुख्य घर द्वार पर रखिए और घर के मुख्य द्वार पर पानी मार दीजिए यदि यह आप लोगों ने साथ दिन लगातार कर लिया तो आपके घर पर जो भी नकारात्मक शक्ती थी बुरी शक्ती थी ऐसी कोई वास कर रही थी जिसके वजह से घर का माहौल खराब हो रहा था आपके घर की बरकत रुप गई थी उन्नती रुप गई थी दोस्तों वह आपके घर की बरकत भी होगी, उन्नती भी होगी और इस राख की वजह से आपके घर पर पैसा भी आना, शुरू हो जाएगा, आप खुद इस उपाय को करके देखिए, आपको खुद इसका प्रभाव देखने को मिलेगा, तीसरा उपाय है, दोस्तों बंद पड़े व्यापार को चलाने का महाउपाय यदि आपका व्यापार पहले चल रहा था, फिर व्यापार आपका थप गया, और आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल जाए, तो यह महाउपाय कीजिये जो आपको हम बताने जा रही है, देखिए मंगलवार का दिन हनुमान जी महाराज का दिन होता है, आ पुजा घर पर मिल जाएगा, इसको लाल कपडे में पोटली बना लीजिए, पोटली बनाते वक्त मौली धागे का कीजिएगा, हनुमान जी के मंदिर आपको सुभह से शाम किसी भी समय जाना है, जाने के पश्चात हनुमान जी के सामने आपको चमेली के तेल का दीपक जलान है, और इसी पोटली को हनुमान जी के दाएं चरन से छुआ करके आपको अपने व्यापार स्थान के धन स्थान पर रख देना है, जहां से आप पैसे के लेंदेन करते हैं, बस इतना आपको करना है, फिर आप खुद देखेंगे कि इतना करने के पश्चात, आपके जीवन म के पश्चात आपका व्यापार वापस से दोड़ पड़ेगा, चल पड़ेगा, अब जो आपको उपाय बताने जा रही हैं, दोस्तों वो है शुक्र ग्रह को मजबूत बनाने का महा उपाय, दोस्तों जिस व्यक्ती का शुक्र ग्रह मजबूत होता है, उस व्यक्ती का मान क चलिए कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाता है, उस व्यक्ति के जीवन में धन भी चारों दिशाओं से खिंचा, वा चला आता है और शुक्र ग्रह को मजबूत बनाने के लिए को लौं का ही प्रयोग करना होता है, यह हमारे धर्म शास्त्र में लिखा हुआ है, तो शुक्र ग् के लक्ष्मी जी के हात्itel है, आप चाहते हैं कि माता لक्ष्मी जी के आशिरवाद से आपका शुक्र ग्रह मजबूत हो जाएं, तो आपको क्या करना है, देखिए शुक्रवार के दिन सुर्यास्त से पहले आप लोगों को नहाना है, धोना है, धोने के पश्चात किसी भी प पीपल पेड़ पर चले जाए और पीपल पेड़ को एक लोटा जल अर्पित करने के पश्चात उस तरफ एक तरफ आपको अपनी बाई तरफ एक लॉंग बहा देनी है सिर्फ इतना करना है कि अपनी बाई तरफ एक लॉंग बहा दीजिये और उस पीपल पेड़ की तीन परिक्रमा करके घर वापस आ जाएए यह प्रयोग आपको लगातार पांच शुक्रवार करना है पांच शुक्रवार यह उपाय यदि आप कर लेते हैं तो मान लीजिये आपका जो शुक्र है ग्रह बहुत ही कमजोर हो गया था वह शुक्रग्रह मजबूत हो जाएगा और माता लक्ष्मी जी के आशिरवाद से आपके जीवन में धन संबंधित सारी परिशानिया भी समाप्त हो जाएगी और धन चारों दिशाओं से खीचा हुआ चला आएगा शुक्रवार के दिन शिव मंदिर जाकर भोले नाथ का जलाभिशेक करें इस बात का ध्यान रखें की जलाभिशेक तामबे के लोटे में जल भर करके एग धारा में धीरे-धीरे करें इसके साथ ही विधिवत पूजा करने के साथ शिव पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवा मा लक्ष्मी को गुलाब अतीप्रिय है। इसलिए मा लक्ष्मी के चर्णों में गुलाब या फिर कमल का फूल अर्पित करें। इससे पैसों की तंगी से छुटकारा मिल जाएगा। आर्थिक तंगी दूर करने के लिए शुक्रवार के दिन मा लक्षमी के साथ श्री यंत्र की भी पूजा करें साथ ही श्री पाठ करें और मा के चर्नों में कमल का फूल अर्पित करें ऐसा करने से मा लक्षमी आर्थिक तंगी दूर करती हैं आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवर्श कर दें, धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए